हेलो एब्रीवन वेलकम वॉल यूटूब इस्टेटी इंडियर चैनल इस्टेटी इंडियर चैनल में आप सभी का स्वागत है हिस्ट्री MCQ सीरीज को हमने स्टार्ट की थी पार्ट वन पार्ट वो हम करा चुके हैं पार्ट थ्री है और इसमें हम दस क्वेशन करेंगे दस क्वेशन जो होंगे हम उससे डिटेल में पढ़ेंगे और इस चीज से आपको बहुत जादा मदद मिलने वाली है उत्राखन के जो आगामी एकजाम आने वाले उन सभी के लिए जो ग्रूप सीके होंगे देखे पहला प्वेशन यहां पर आपके लिए है कि भारत्य कॉम्मिनिस्ट पार्टी CPI जिसे कहते हैं इंगलिस में का अस्तिव तो किस वर्स में आया था यह आप्सन है आपके बास 1912, B है 1915, C है 1918 और D है 1925 देखे जो कॉम्मिनिस्ट पार्टी थी जो CPI भी बोलते हैं यह इसका अस्तिव तो आया था 1925 में और इसको अस्तापना के थी मोई ने इसकी अस्तापना किस ने की थी मेंट और विको ही पाइनीर का जाता है जिन्हों ने कम्मिंस्ट पार्टी या कौम्णिम्मा को इंडिया में फैलानी का एक स्राय इन dalej को दिया जाता है तो वेयरी चीजे इमेन रोज जी के बारे में important है देखे question number two आपके सामने इस तरीके से है कि मात्मा गांधी के राजनेतिक गुरु कौन थे तो यानि कि मात्मा गांधी के political गुरु कौन थे तो आपके सामने option इस तरीके से है मदन मोहन मालवया जी बाल गंगादर तिलाक लाला लाजप बात करें तो इन्होंने क्या कर रहा था इन्होंने मात्मा गांधी जी के साथ जो second round table conference थी second round table conference थी या second goal में समीलन जिसे कहते था उसको attempt किया था मलदा उसमें सामिल वेते इसके अलावा बाल गंगादर तिलाक एक और चीज मैं आगर आपको बता दूं मदन मोहन वाले जी के बारे में तो इन्होंने हिंदू कॉलेज की स्थापना भी की थी ठीक है इसके अलावा 1978 में जब मात्मा गांधी अफ्रीका से लंडन के थे तो लंडन से वापस आज दे समाई मदन मोहन वाले जी भी गांधी जी के साथ और गांधी जी ने उस टाइम पे हिंद सुराज क थी हिंद सुराज जो पुस्तक थी उसको लिखा था यह चीज भी आप याद रखिएगा ठीक है इसके अलावा अब बाल गंगातर तिलक के बारे में अगर मैं आपको बता दूं तो जो बाल गंगातर तिलक आप सभी को पता है कि गंपति फैस्टेबल और गंपति फैस्ट गरम दल के सबसे प्रमुख ब्यक्ति थै इसके अलावा जो बाल गंगातर तिलक थे उनने कुछ पुस्तके भी लिख की ती जिसमें सबसे इंपोर्टेंट पुस्तक इनकी जो हो जाती है वो हो जाती है गीता रहस्य यह बहुत इंपोर्टेंट बुक है और बार बार के बारे में याद रखिएगा और 1922 में इनकी क्या हो गई थी मिर्ट्यू हो गई थी तो यह सारी चीजे आप इस चीज को याद रखिएगा बालगंगदर तिल्ग के बारे में वहीं लाला लजपत राई की बात करें तो आप सबी को पताया कि 1928 में साइमेन कमिशन के जैसे 23 मार्च 1931 को भगत सिंग को फांसी हो गई थी ठीक है और इसी दिन हम क्या माना मनाते हैं सहीद दिवस भी मनाते हैं तो यह सारी चीजें आपको इस प्रशने से याद रखनी है अब गोपाल कृष्ण गोखले के बारे में हम आपको बता चुके हैं 1905 में गोपाल कृष नेशनलन कॉंग्रेस का प्रेजिडेंट भी बनाया गया था तो यह चीज़ आप याद रखिएगा 1905 से 1906 मैं कन्फूज हो रहा हूं आप कमेंट बॉक्स में जरूर बताया है 1905 में किया था यह कमेंट बॉक्स में आप जरूर बताये ठीक है इसके अलावा सारे जहां से अच्छा हिंदोस था हमारा इसके रचनाकार कौन थे तो इसने इसके रचनाकार सिंपल है इसके रचनाकार इकबाल थे ठीक है मौबद इकबाल जिने कहते हैं सारे जहां से अच्छा हिंदोस था हमारा इन्हों ने लिखा था रविन्ना टैगर आपको पता है रविन्ना ट तो यह बुक भगत सिंग की है तो इस चीज को भी आप याद रखिएगा तो I HOPE आप यह सारी चीजे समझ गे होंगे तो यह और रविण नार टैकोर के बारे में एक याद रखिएगा एक तो इन्होंने इंडिया का इंडिया का नेशनल एंथम तो लिखा ही लिखा है साथ साथ में इन्होंने बांगला देश का भी नेशनल एंथम लिखा है जिसका नाम है अमार सुनार बांगला अमार सुनार बांगला ठीक है तो यह चीज आप इस चीज से याद रखीएगा ठीक है और नाइट हुट की उपादी इन्होंने क्या कर दी थी रिनाउंस कर दी थी छोड़ दी थी आप ड़र जलिया वाला बाग हत्यागान ठीक है इसके बाद यहाँ पर आप question number four है कि दीन बंदू के नाम से कौन विख्या बाद है ठीक है यह किसके टाइम पर थे यह थे 1904 और पांच की टाइम पर ठीक है और इस टाइम पर कौन गवर्नर जनरल था यह भी आप मुझे जरूर बताए या आप बोल सकते हैं वाज जरूए ठीक है तो इस चीज को मेरे को जरूर बताए आप कमेंट बॉक्स में चितरण जन दास यानि कि सियर दास को क्या कहा जाता था देश बंदू कहा जाता था ना कि दीन बंदू ठीक है दीन बंदू अगर बात करेंगे तो सियर दास को और सियर दास को देश बंदू कहा जाता था और सियर दास को पॉलिटिकल गुरू कौन मानते थे पॉलिटिकल चीजे फिट हो जाए इसके इलावा वेसर नॉमर फाइब आपके पास माई एक्सपेरिमेंट विद्ट टूथ कि रशनाकार कॉरने यह तो बहुत ज्यादा सिंपल है इसका जो आंसर हो जाएगा यह हो जाएगा मात्मा गांदी जी इसके लावा मौलाना अब्दुलकलाम ठीक है इंडिया विंस फ्रीडम यह बहुत ही इंपोर्टेंट बुक है इस चीज को आप याद रखिएगा इसके अलावा इन्होंने एक जर्रल भी लिखा है उस जर्रल का नाम है अलहिलाल तो यह सारी चीजे इंपोर्टेंट है और इस यह जो इंपोर्टेंट चीजे है यह question आपसे पूछे जा सकते हैं तो जो जो चीजे मैं यहाँ पे आपको एक्स्रा बता रहा हूं वो सारी चीजे question पूछे जा सकते हैं अब तो उनको भी आप note रखिएगा देखिए जो जही परकास नायरंड जी है जही परकास नायरंड जी है उन्होंने टूटल revolution यह संपूर्ण करांदी जिसे हिंदी में कहते हैं उसका नारा दिया था याद रखिएगा गांधिवादी थे यह जवालाल नेरू ने discovery of India पुस्तक लिखी थी और इसके अलावा इनका जो पेपर था national herald national herald इन्होंने पुस्तक लिखा था ठीक है करंटली इसी चीज़ पे एक कॉंट्रोवर्शी भी चल ली थी वो कॉंट्रोवर्शी क्या है इतना आपको जाननी की ज़रत नहीं है बट जवालाल नेरू ने discovery of India और national herald दो national herald जेनल था इनका और discovery of India इनकी बुक थी ठीक है तो I hope इतनी सारी चीज़े आपको इस question से समझ में आएंगी now question number six की बात करते हैं यहाँ पे chronology दिखानी है प्रमानुसार दिखाना है तो सबसे पहले लिखाए हैं यहाँ पे Simon Commission का भारत आग्मन अस्वयोग अंदुलन पूना पैक्ट और गांधी इर्विन पैक्ट देखे Simon Commission क पाया था Simon Commission आया था 1928 को जबकि अस्वयोग अंदुलन वा था 1920 को पूना पैक्ट वा था 1932 को ठीक है और गांधी इर्विन पैक्ट वा था 1931 को ठीक है तो यानि की सबसे पहले दूश्रा नम्मर का यानि की अस्वयोग अंदुलन उसके बाद पहला नम्मर का यानि की 243 2143 आप का आंसर हो जाएगागा ठीक है तो यह तु तरीके से आपको करोनलोजी में याद होने में चाहिए करमानुसार याद होना चाहिए कि कौन्सी चीज कप पहले घर्टी थी टेक है यह फाले शारी चिज अगर आपको याद होंगी तो इस तरीके कैसिशन आप कर सकत यह तान्डी मार्स इस्टार्ट किया गिया था और दान्डी मार्स कब श्टार्ट भी ती बाराम पार धा hon高 को और खतम भी थी छह अप्रेल जिक्वर मतिन टांडी की तरह बड़े थै यह सॉथ 2000 का गर अगर मैं मैं बनाल तो यह तोयान मैय तो यहाँ पे सनतित है और इधर कहीं दांडी है आधर कहीं दांडी है तो इस तरीके चले थे सोरी गुजणात का मैप है यह कहीं दांडी है और यह सावर में ती और यह तरी हुआ किलो मीटर था एतासी किलो मीटर की दूरी थी और यह तो इतना चीज आपको इस कुएसन से याद रखना है तो I hope आप इस चीज को समझ गए होंगी है तो question no.8 आपके सामने है कि गांदी जी ने किस कानून को काला कानून का था काला कानून का था किसको ठीक है तो ये का था इन्होंने रॉलेक्ट एक्ट को ठीक है देखे रॉलेक्ट एक्ट को हिमालायन ब्लंडर भी का जाता है पर जो चैम्स फोर्ट कौन थे एंज फूर्ड यहां पर वाइसरॉट थे ठेक है और इस जो यह डॉलक्ट एक टाए था ठेक है रॉलक्ट एक्ट आयед yak'd था और ये सारी चीजे वी थी नाइंटीन में ठीक है और नाइंटीन में वी थी और उसके बाद क्या होा था कि जो हमारे रेविदनार टैगओर जी है इन्होंने अपनी जो नाइट हूट की जो उपा दी थी उसको भी क्या कर दिया था त्याग दिया था तो ये सारी चीजे हैं तो हिमालायम ब्लंडर ये एक बार यूपेसी में पूछा जा चुका है तो आप इस चीज को भी ध्यान रख सकते हैं तो क्वेशन नमर आठ से आपको इतनी सारी चीजे याद रखने दिए देखें जो मॉन्टेस की घोष्णा लिखा आया यहां पर लिखा यह मॉन्टेस की गोष्णा यह विए थी 1917 में हंटर आयोगदे को हंटर कमीशन आया था जब क्या हुआ था कि जलिया वाला बाग हत्या करनवा था तो उसकी चान बीन के लिए उन्टर कमीशन आया था ठीक है तो जलिया वाला बाग के बात आया था यह कॉमीनल आवार्ट मैंने कॉमीनल आइमनिस्टर थे 1932 में और इसी वज़े से यरवदा जेल में मात्मा गांधी ने क्या करा था भूख हरताल करी थे अंसन करा था और इसके बाद क्या हुआ था पुना पैक्ट वा था 1932 सितंबर 1932 में तो यह सारी चेज़ा आप याद रखेगा यह सारे बैक्राउंड मैं कोशले बता रहा हुँ तांकि इन से कोई भी क्वेसन आए आप सारे कर पाओ नम्मर नाइन है चंपारन सत्या ग्रें के दोरान मात्मा गांधी के साथ कौन सामिल था ते के चंपारन जब इंडिया भारत जब मात्मा गांधी जी इंडिया आय थे तो कहा जाता है उन्होंने के खाया था यानि कि सबसे पहले वो चंपारन गए थे फिर उसके बाद एमदाबाद गए थे और उसके बाद वो खेडा चले गए थे अब जब वो चंपारन गए थे तो चंपारन उनको बुलाया था राजेंदर परसाथ सुकला ने बुलाया था ठीक है वहां के जो लोग थे वो इंडिको प्लांटेशन से बहुत ज़्यादा दुखी थे और साथ-साथ में वहां पे तीन कटिया सिस्टम भी चल रहा था ठीक है तो इन सारी चीजों से प्रेशान होके राजकुमार सुकला जी ने मात्मा गांधी को चंपारन बुलाया और मात्मा गांधी के साथ थ ठीक है क्योंकि राजेंदर परसाथ भी कहां के थे बिहार के थे और अनुग्रह नायरन सिंग ये दोनों ही मात्मा गांधी के साथ थे इसके लावा कुछ और लोग भी थे जैसे जेपी क्रिपलानी जी ये अचरे जेपी क्रिपलानी ये सारे भी थे बट क्वेशन क्या उन ठीक हैं बनाई जा सकते हैं आपके पिपर वो सारी चीजे में आपको बता रह andar रहा हूं विस्टन नमर्ट हैं तक करेंगे क्वांकि मैं आपको बहुत सारी ерм information भी दे रहा हूं और इससे क्या होगा कि अगर ज्यादा question करेंगे तो आप retain भी नहीं कर पाएंगे और साथ साथ में वीडियो लंबी भी हो जाएगे और आप बोर भी होते जाएंगे तो question 10 तक कराते हैं आज और इसके अलावा जो question 11 से लेकर 20 तक होगा वह अगले वीडियो में हम करा लिए तो यहां पर लिखा है कौन आजात हिंद फौज से संबंदित नहीं है तो इस चीज को आप बहुत ज़्यादा ध्यान से देखिएगा नहीं है तो आजात हिंद फौज यानि आयने से कौन संबंदित नहीं है तो option इस तरीके से दिया गया है देखे आयने में कौन सिंगापूर में सिंगापूर में ठीक है 1943 में 1943 में अब देखिए यह दो नाम आपको कहां से याद रखने है अगर आपने इंडियन हिस्ट्री पर ही होगी तो गुर्दयाल सिंग धिलो सेनावाज खान और इनके साथ एक और थे उनको क्या गई थी फासी दी गई थी उनको यह तीनों नाम आपको वहाँ से याद रखने थे सेनावाज खान हो गया गुर्दयाल सिंग धिलो हो गया और प्रेम कुमार सेनावाल यह तीन लोग थे एक थे पंजाब पंजाबी थे सेनावाज खान मुश्लिम थे और प्रेम कुमार सिंग धिलो सरे प्रेम जो प्रेम सकते थे और जनर्र मोहन सिंग का नाम तो आपको पता ही है तो यहां पर हमसे नहीं पूझा है तो यह तीनों तो नहीं होंगे आर्सी दत्ता हो जाएंगे तो आर्सी दत्ता क्या थे एक इंडियन इंडियन एकोनोमिस्ट थे जिन्होंने एक पुस्तक लिखी थी दा इकोनोमिक हिस्ट्री ओप इंडिया थी यह चीज आप याद रखने आर्सी दत्ता का नाम आप कहां से याद रख सकते थे जब ड्रेन ओफ वेल्थ का जो कॉंसेप्ट आता है जो की लाया गया था दादा आई जी नौरेजी के द्वारा तो ड्रेन ओफ वेल्थ का जो कॉंसेप्ट था उसमें ड्रेन ओफ वेल्थ में किसने अपनी टिपनी दी थी आर्सी दताने भी अपनी टिपनी दी और अपनी पुस्तक लखी थी उन्होंने इकोनोमिक हिस्ट्री ओप इंडिया तो यह सारी चीज़े आपको इस पर्टिकुलर क्वेशन से याद रखने दी तो क्वेशन नमर्ट 10 तक ही हम मैं आपको करा रहा हूं क्योंकि वीडियो लंबी हो जाएगी और आपने इसमें बहुत सारी चीज़े समझी होगी अगर वीडियो आपको अच्छी लगती है तो जुरूर जादा वीडियो आपके लिए बना पाएं ठीक है और अपने सातियों के साथ सियर भी कीजिएगा इसको ताकि उनको भी फाइदा हो सके अभी के लिए इतना ही रखते हैं जैहें दोस्तों